Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create a accordion using React in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। एंड बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप प्योर react की मदद से इतना ब्यूटीफुल accordion कैसे क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो गाइस ये टॉगल करता है, इसको मैं शो एंड then hide कर सकता हूँ। तो बेसिकली accordion आपका यही है, मल्टीपल डिप्स, जिसमें अगर आप एक बार क्लिक करते हो तो उसके अंदर छुपा हुआ कंटेंट आपको दिखाई देता है। ठीक है, तो सपोज इस सेकंड क्वेश्चन है how do you create a React app, तो मुझे अगर उसका आंसर देखना हो तो मैं इस पर क्लिक करूंगा एंड आप देख सकते हो कि पहले इसका icon प्लस था, बट जब मैंने इसको क्लिक किया इसको आंसर देखने के लिए, तब अब इसका जो icon है वो नेगेटिव हो चुका है। ठीक है, माइनस हो चुका है। इसका मतलब कि अब हम इसको क्लोज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ऑसम है। एंड गाइस एक और ऑसम बात ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो भी डेटा आपको दिखाई दे रहा है, बेसिकली क्वेश्चंस जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं एंड उसकी ये जो भी आंसर्स दिखाई दे रहे हैं, ये हमने हार्ड कोडेड नहीं किया है। जी हाँ गाइस, ये स्टैटिक डेटा नहीं है, सभी के सभी डायनेमिक डेटा। It means हमें डेटा एपीआई से मिल रहा है। जी हाँ गाइस, अब एपीआई का हमने ऑलरेडी देख चुका what is an API. ठीक है, हम इसको रियल एपीआई तो नहीं बोल सकते, लेकिन जी हाँ हमने एक एपीआई क्रिएट करने की कोशिश की है। आप देख सकते हो मैंने एक एपीआई क्रिएट किया हुआ है एंड इसको गाइस हम कॉल करेंगे तो जितने भी क्वेश्चंस देखो, सपोज इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चल के पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, मुझे यहाँ पे आईडी चेंज करना पड़ेगा, दिस इज it. And यहाँ पे react के बदले में इस तरीके से थापा लिख देता हूँ। ठीक है, देखो गाइस आप ही के सामने मैंने कहीं पे कुछ भी नहीं किया, सिर्फ एक न्यू लाइन ऐड कर दिया है थापा। एंड अब जादू देखोगे, सिर्फ एक रिफ्रेश किया एंड ऑटोमेटिक यहाँ पे वो डेटा आ गया। देखो react है यहाँ पे, यहाँ पे थापा जो मैंने चेंज किया। ठीक है, यहाँ पे थापा के बदले गाइस अगर मैं लिख दूँ इस तरीके से विनोद, कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे आप लोगों के सामने रिफ्रेश है, देखो गाइस विनोद आ गया। तो कैसा लग रहा है आपको कि डेटा हार्ड कोडेड नहीं है, कल के दिन कुछ भी हो बस यहाँ पे आपको ऐड करना है, ऑटोमेटिक वो वहाँ पे ऐड हो जाएगा। ठीक है, सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं लिख के देता हूँ, एट दी एंड आप बोलोगे ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल था। एंड मैं ये भी चाहूँगा कि गाइस आप खुद से इसको जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी React JS के ऊपर कंप्लीट सीरीज अपलोड कर चुका हूँ guys. Advance basically beginners to advance सब कुछ आपको मिलेगा। एंड रियल एपीआई अगर आपको देखना है कैसे काम करते हैं तो आप देख सकते हो React JS की मदद से मैंने रियल हमारा जो कोविड नाइन्टीन का जो एपीआई है उसको मैंने यूज़ किया आप लोगों को ये दिखाने के लिए कि इंडिया का टोटल केसेस क्या है सब कुछ। तो इस वीडियो को लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल icon एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड गाइस मुझे Instagram Thapa Technical इस पर भी जरूर फॉलो कर लीजिएगा, मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी। ऑल राइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताना चाहूँगा गाइस इसका जो सीएसएस वाला पार्ट है मैंने ऑलरेडी क्रिएट कर चुका है एंड बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना। अपने वेबसाइट गाइस Thapa Technical पे मैं आपको इसका सोर्स कोड एकदम फ्री में प्रोवाइड करा दूंगा एंड इसका जो सोर्स कोड का लिंक है गाइस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप वहां से जरूर इसको चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, सो देखिए गाइस मैं अब क्या करता हूँ, सिंपली आप अपना पहले तो एक React App Create कर लीजिए, simple npx create react app, app का नाम कुछ भी दे दीजिए। ठीक है, सिंपली then मैं क्या करूँगा गाइस, एक कंपोनेंट मैंने सोर्स फोल्डर के अंदर एक कंपोनेंट क्रिएट किया हुआ है, इसके अंदर मैं चलूँगा, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा जिसका नाम मैं लिखता हूँ गाइस सिंपली accordion, ठीक है। दिस इज इट. मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट किया accordion, इसमें मैं चलूँगा राइट क्लिक, एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा, अब बेसिकली मैं सब कैपिटल में लिखने वाला हूँ, accordion लिख देता हूँ, accordion डॉट जी एस मेरा मेन फाइल इसमें होगा, ठीक है। मुझे और भी फाइल लगेंगे, मैं एक और न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ जिसका नाम होगा accordion dot C S S, awesome. मुझे अब एक और फाइल लगेगा क्योंकि मुझे ए पी आई भी तो क्रिएट करना है ना, है कि नहीं। So right click new file, मैं तो डायरेक्ट उसका नाम ए पी आई रख देता हूँ, A P I dot J S, small caps कैसे भी आप लिख सकते हो, it's totally up to you, ठीक है। सो गाइस मेरा accordion हो गया यहाँ पे, ऑल राइट। मुझे एक और accordion यहाँ पे लगेगा, ठीक है। अभी आपको पता चल जाएगा इतने सारे फाइल्स क्यों मैं क्रिएट कर रहा हूँ। माई, ठीक है, accordion इस तरीके से dot J S, this is it. चलो देखिए, तो सबसे पहले गाइस ये जो मेरा सी एस एस है इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, इसको मैं हटा देता हूँ एंड ये वाला जो सी एस एस है वहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, कंट्रोल एस सेव। चलो मेरा सी एस एस का काम कंप्लीट। मेरा ये जो ए पी आई है, ठीक है, उसको भी मैं कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी, यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट, कंट्रोल एस सेव। अब इस ए पी आई को मैं यहाँ से डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। चलो दिस इज इट. देखो गाइस बहुत ज़्यादा सिंपल है, मैंने array of an object create किया हुआ है, एक्सपोर्ट किया है कॉन्स्ट क्वेश्चंस उसका नाम है, एंड देन आप देख सकते हो एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट। तो मेरा पहला ऑब्जेक्ट में we have an ID, question number, I mean question जो भी है, एंड देन उसका आंसर सेम हो, खाली आईडी चेंज हो रहा है क्योंकि हम इसमें मैप मेथड यूज़ करेंगे जिसमें हमें की पास करना रहता है। तो गाइस इतना ही है, आईडी क्वेश्चन आंसर बस, ठीक है। तो फिलहाल इसको भी अब मैं हटा देता हूँ, control S save, this is it. इतनी की ही मुझे नीड थी। सबसे पहले मुझे accordion पे जाना है, यहाँ पे मैं जल्दी से react arrow function component with export, ये जो मेरा डिव है इसको मैं हटाना चाहूँगा। यहाँ पे चल के एक एच वन लिख देता हूँ थापा, एंड गाइस अगर मुझे ये मिलता है आउटपुट इट मीन्स सब कुछ एकदम परफेक्ट है, ठीक है। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ देखो, and I think spelling wrong लिखा है मैंने, चलो कोई नहीं, यहाँ पे मैं इसको सही कर देता हूँ, ठीक है। इट डजेंट मैटर कि आपने टॉप पे क्या रखा है, आई मीन आपका फाइल का नाम क्या है, इससे हमें कुछ मतलब नहीं है। हमें मतलब है तो सिर्फ कॉन्स्ट जब आप फंक्शन का नाम क्रिएट करो एंड उस फंक्शन को जब आप एक्सपोर्ट करो तो वो दोनों सेम होने चाहिए खाली, ठीक है। सो accordion इस तरीके से मैं लिख देता हूँ, दिस इज इट, क्योंकि बहुतों को ये लगता है कि फाइल का नाम एंड फंक्शन का नाम दोनों सेम होना चाहिए, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो इसको मैंने कॉपी की, ठीक है। हमारा मेन क्या है यहाँ पे, हमारा मेन है ऐप डॉट जी एस, ठीक है। सो मैं वहाँ पे चलता हूँ, आप ध्यान से देखना, एक सेकेंड, ये तीन क्या कर रहा है, यहाँ पे मुझे इसको इंपोर्ट कराना पड़ेगा, इंपोर्ट accordion फ्रॉम, ठीक है, डॉट फॉरवर्ड स्लैश मेरा कंपोनेंट फॉरवर्ड स्लैश। देखो गाइस यहाँ पे all right we have this accordion and ये मेरा accordion, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चिपका देता हूँ, दिस इज इट. एंड अब अगर मैं यहाँ पे चलूँगा, बूम गाइस सी मुझे थापा दिखाई दे रहा है, मतलब परफेक्ट है, मेरा ये वाला जो फाइल है वो रन हो रहा है, ठीक है। अभी मुझे ऐप डॉट जे एस की कोई नीड नहीं है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एज इट इज चलता हूँ। अभी मैं क्या करता हूँ देखो गाइस, सबसे पहले मेरा ये जो ए पी आई है इसको मैं गेट कर लेता हूँ, क्या नाम इसका, क्वेश्चंस, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, it's super duper easy. So import, ठीक है, उसको मैंने डिफॉल्ट नहीं रखा तो मुझे गाइस इस तरीके से कर्ली ब्रेसेस के अंदर रखना पड़ेगा उसको, मतलब इंपोर्ट करने के टाइम डॉट फॉरवर्ड स्लैश आप देख सकते हो A P I dot J S लिखने की नीड नहीं क्योंकि dot J S extension automatic को गेट कर ही लेता है, ठीक है। एंड मुझे उस सी एस एस को भी यहाँ पे अप्लाई करवाना है। And I think I C S S already मैंने रखा, लेकिन फिर भी यहाँ पे मैं चल के लिखना चाहूँगा accordion, ठीक है, डॉट सी एस एस। मुझे इसका ऑटो सजेशन नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि गाइस ये पाथ इन प्रॉपर है, एकदम प्रॉपर है, ठीक है, हमें उससे मतलब नहीं है। लेकिन मैं आपको दिखाना चाहूँगा ऑलरेडी वो सी एस एस यहाँ पे आ चुका है, क्योंकि बैकग्राउंड में जो लीनियर कलर का जो इफेक्ट दिख रहा है हमें उससे पता चल जा रहा है, ठीक है। सो दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया। अब इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ, मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, ठीक है, मुझे यहाँ पे वो ऑल राइट, अब मैं आपको दिखा भी नहीं सकता क्योंकि <laughs> जा चुका है वो। चलो कोई नहीं, मैं यहाँ पे चलता हूँ। देखो गाइस, मुझे ये जो हमारा ए पी आई का डेटा है, ये क्या एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट, मुझे इनको लूप चलाना है वन बाय वन, ठीक है। तो वो मैं कैसे चलाऊंगा गाइस, आप मैप मेथड मोस्टली हम वही यूज़ करते हैं, तो उसके लिए मुझे उसको एक स्टेट में ऐड करके रखना पड़ेगा, ठीक है। So const all right const, यहाँ पे मैं चलता हूँ गाइस, आप कुछ भी लिख सकते हो, let's go with data set data, यहाँ पे मैं चल के लिख देता हूँ इस तरीके से सिंपली यूज स्टेट, ठीक है। एंड अब देखो ध्यान से, क्वेश्चंस को तो ऑलरेडी मैंने गेट कर ही लिए, copy and then paste, this is it guys. Now guys हमारे जो स्टेट वेरिएबल है डेटा, इसके अंदर सारा आई I mean mean, हमारा जो एपीआई है उसका सारा डेटा आ चुका है, ठीक है। सो, अब मैं ये जो डेटा है कैसे करूँगा, देखो डेटा डॉट मैप, हमने ऑलरेडी ये मैप मेथड के ऊपर वीडियो देख चुका guys. If you don't know कि मैप मेथड क्या था या अगर आप भूल गए हो डोंट वरी, टॉप पे आप देख सकते हो, लिंक जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड सिंपली मैं यहाँ पे फैट एरो फंक्शन चिपकाने वाला हूँ इसको, एंड दिस इज इट. देखो इसके अंदर गाइस चार आपके एट्रीब्यूट्स होते हैं, लाइक आपका करंट एलिमेंट, आपका इंडेक्स नंबर, एंड देन आपका गाइस सिंपली हम कह सकते हैं लाइक किस एरे के साथ आप वर्क कर रहे हो, and last one is this argument जिसकी कोई नीड नहीं है हमें। सो, हमारा करंट एलिमेंट, ठीक है। अब ये जो करंट एलिमेंट है मैं अब भी आपको दिखाता हूँ, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। कंसोल डॉट लॉग, एक काम करता हूँ, क्यों कंसोल कराना, मैं डायरेक्टली रिटर्न करंट एलिमेंट ही रिटर्न कर देता हूँ ना, लेट्स सी क्या होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं use state is not defined, perfect. यहाँ पे मैं उसको डिफाइन कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव, एंड देखो गाइस अब हम एक काम करते हैं कि कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। देखो objects are not valid as a React child, awesome, क्योंकि हम डायरेक्टली ऑब्जेक्ट को नहीं दिखा सकते। मुझे ऑब्जेक्ट के अंदर अगर आपको याद हो वी हैव अ क्वेश्चन, ठीक है, याद है क्वेश्चन था ये। देखो guys what is virtual DOM, how do you create a React app, what is an event, ये जो भी है सारा डेटा आ गया। अगर मैं यहाँ पे सिर्फ आईडी लिख देता तो मुझे एक दो तीन है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से मुझे डेटा आ चुका है। तो ये जो पार्ट है इसको मैं यहाँ पे देखो क्या करता हूँ, मैं इंस्टेड डायरेक्टली यहाँ दिखाने से बेटर मैं एक कंपोनेंट अलग सा क्रिएट करना चाहूँगा, ठीक है। एंड अब आपको पता चल गया होगा मैं अलग से क्यों क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। accordion, ऑल राइट, यहाँ पे भी स्पेलिंग रॉन्ग लिखने जा रहा था मैं, एंड this is it, ठीक है। अभी ये जो accordion है इसको मुझे यहाँ पे भी गेट करके दिखाना पड़ेगा। सो इंपोर्ट uh, मेरा ये जो accordion है सिंपल, ठीक है, फ्रॉम कहाँ से, from dot forward slash my accordion. All right guys, again spelling wrong लिखा मैंने यहाँ पे भी, बट कोई नहीं, मैंने जैसे कि आपको बताया अगर यहाँ का स्पेलिंग रॉन्ग है, एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये देखो यही स्पेलिंग है ना, माई accordion कहाँ गया, यहाँ पे देखिए, इसको मैं राइट क्लिक करूँगा, आप चाहो तो डायरेक्टली accordion, ठीक है, आप चाहो तो गाइस डायरेक्टली इस तरीके से सेट कर सकते हो, it's totally up to you कि आपको कैसे करना है। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली फंक्शन का नाम you know and then उसको एक्सपोर्ट के टाइम मैंने चेंज किया, इसमें मैंने डायरेक्टली आपको चेंज करके दिखा दिया, ठीक है। अगेन एच वन थापा लिख देता हूँ, ठीक है, सिर्फ इतना लिख रहा हूँ मैं, एंड इसको एज इट इज़ रखता हूँ माई accordion, यहाँ पे है क्या my accordion, all right my accordion है, परफेक्ट। अब अगर मैं चलिए देखो थापा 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 थापा, इस तरीके से मुझे टोटली छः बार आया, एंड ये पता है मुझे छः बार क्यों है, क्योंकि मेरे एपीआई के अंदर ये जो डेटा है वो टोटल सिक्स टाइम्स है। अगर ये लास्ट वाला मैं हटा दूँ जो कि कोई क्वेश्चन ही नहीं है, तो गाइस अब मुझे वो सिर्फ देखो एक दो तीन चार पाँच छः रिफ्रेश करते गाइस अब वो पाँच हो गया, ठीक है। सीएसएस मैंने ऑलरेडी ऐड कर चुका है, डेट्स वाई प्रॉपर एक एक करके नीचे आ रहा है वो, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा हो गया ये। अभी ध्यान से देखो, ये जो मेरा accordion है यहाँ पे मुझे एक एरर आ रहा होगा सबसे पहले, क्योंकि आप जब भी मैप मेथड यूज़ करते हो आपको की वाला जो props है वो पास करना रहता है, and each child in a list should have a unique key property, ठीक है। तो ये मेरा चाइल्ड है, सो मैं यहाँ पे चलता हूँ की, एंड यहाँ पे गाइस सिंपली आपको तो मालूम ही है, ठीक है, करंट एलिमेंट डॉट I D. अगर आपको इस तरीके से करंट एलिमेंट नहीं लिखना था, सो गाइस आप यहाँ पे इस तरीके से आईडी, आपका जो भी क्वेश्चन हो, ठीक है, I mean question and then जो भी आंसर है, इस तरीके से लिख के आप यहाँ पे सिंपली करंट एलिमेंट इस तरीके से लिख सकते थे। It's totally up to you, ठीक है। एंड अब यहाँ पे करंट एलिमेंट लिखने की नीड नहीं, आप डायरेक्टली इस तरीके से आईडी लिख सकते हो। तो एटलीस्ट अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो देखोगे गाइस हमें अब कोई एरर नहीं आ रहा है यहाँ पे, वो जो बेसिकली वाली एरर आनी चाहिए थी। एंड अब मैं यहाँ पे चलूँगा, मुझे और भी डेटा पास करना है, सो डॉट डॉट डॉट, ये जो मेरा आप देख पा रहे हो current element, copy and then paste, ठीक है। फिलहाल इसकी कोई मुझे नीड नहीं यहाँ पे, क्योंकि उसकी <laughs> इतनी कोई नीड है ही नहीं सच में। एंड ये जो स्प्रेड ऑपरेटर मैंने यूज़ किया ताकि ये जो मेरे करंट एलिमेंट के you know हमें मालूम है इसके अंदर आईडी है, क्वेश्चन है, एंड then हमारे पास क्या है, आंसर्स है, उन सबको मैंने यहाँ पे पास कर दिया है, रिमेनिंग जितना भी बचा, ठीक है। नाउ इसको मैं अब यहाँ पे गेट कर सकता हूँ। आप चाहे तो डायरेक्टली एज अ props यहाँ पे लिख के कर सकते हो, इससे बेटर अब you know after E S six you know directly अब हम डिस्ट्रक्चरिंग कर सकते हैं यहाँ पे। एंड मैं डायरेक्टली इस तरीके से क्वेश्चंस कॉमा एंड then मैं डायरेक्टली इस तरीके से आंसर लिख सकता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे सिर्फ अगर मैं क्वेश्चंस लिख दूँ इस तरीके से, एंड इतना बस मेक श्योर करना है कि ये एंड ये ये दोनों सेम होने चाहिए, ठीक है।
एंड बूम गाइस, ये देखो मुझे एक का एक क्वेश्चन सब आ गए, है कि नहीं, कितना ऑसम है, मुझे क्वेश्चन आ गया सब। उसी तरीके से अगर मुझे यहाँ पे आंसर भी चाहिए होता तो मैं सिंपली यहाँ पे चल के एंड मैं इस तरीके से आंसर भी लिख सकता हूँ, सिंपल इस तरीके से। अब आप देखोगे मुझे हर एक क्वेश्चन का अपना अपना इंडिविजुअल आंसर दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब बस बात यही है कि हमें इसको प्रॉपरली सेट करना है। तो सबसे पहले कैसे होगा, देखो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक, मैं वापस अपने प्रीवियस पेज पे आ चुका हूँ। वहाँ पे गाइस मुझे सबसे पहले तो एक सेक्शन लगने वाला है, यहाँ पे मैं चलता हूँ सेक्शन टैग, ठीक है, एंड इसको मैं एक क्लास नेम देने वाला हूँ दैट इज फॉरवर्ड स्लैश, इसके अंदर मेरा ये सारा डेटा आने वाला है। सो ठीक इस जगह पे, ऑल राइट, इस जगह पे, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। तब आप देखोगे गाइस एटलीस्ट मुझे वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, मेरा बैकग्राउंड में हमारा मेन हेडिंग, एंड ठीक इसी के नीचे मैं चलूँगा, ठीक है, we have our H one, and guys यहाँ पे मैं लिखने वाला react इंटरव्यू, ठीक है, क्वेश्चंस एंड आंसर, आप चाहे तो कुछ भी लिख सकते थे। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ। अब देखो गाइस मुझे एटलीस्ट इतना आ गया, ऑलरेडी मैंने सी एस एस दिया हुआ है इसलिए ऑटोमेटिक आ रहा है। तो चलो इतना मेरा काम हो चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करना है, देखिए guys it's super duper easy, ठीक है। यहाँ पे सिंपली मैं चलता हूँ, सबसे पहले एक डिव ले लेता हूँ एंड उसको अब एक क्लास नेम देता हूँ मैं, and that is my main heading, ठीक है। उस पैराग्राफ पे देखो गाइस मैं डायरेक्टली यहाँ पे मेरे पास ये प्लस साइन है, इसको चिपका रहा हूँ तो मैंने कुछ इस तरीके से यूज़ किया ये, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ मेरा एच थ्री, एंड उस एच थ्री में गाइस मैं क्वेश्चंस पूछने वाला हूँ, एंड एक सेकेंड नॉट ये, ये वाला, ठीक है। एंड ये जो मेरा डिव है, ठीक इसके बाहर मैं चलूँगा, एक मेरा पैराग्राफ होगा जहाँ पे आई हैव माई आंसर, जो भी मेरे आंसर होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मैं रख देता हूँ एंड बूम गाइस देखो ऑटोमेटिक सब कुछ हो गया यहाँ पे। आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से कि सारा का सारा ये जो भी डेटा दिखाई दे रहा है इतने परफेक्टली यहाँ पे आ चुका है। बस अब यही है कि गाइस ये जो डेटा है ये मुझे तभी दिखाना है जब मैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को क्लिक करूँगा, ठीक है। तो वो कैसे होगा देखो guys, again we need an state, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप लोगों के लिए जूम कर देता हूँ, सो कॉन्स्ट, ठीक है। एंड गाइस मैं एकदम हद से ज़्यादा एक्सप्लेन एक एक टॉपिक को इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि हमने ये ऑलरेडी पढ़ चुका, ऑलरेडी समझ चुका व्हाट इज यूज स्टेट. ऊपर से मैंने यूज स्टेट हुक के ऊपर भी पूरा वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है, आई मीन प्लेलिस्ट क्रिएट कर चुका हूँ, उसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे गाइस मैं लिख देता हूँ so and then basically convention ही यही है, सेट सो लिख देता हूँ देन, एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ यूज स्टेट लिखना है simply, this is it. And फिलहाल इसकी वैल्यू मैं रख देता हूँ फॉल्स, आपको पता चलेगा क्यों फॉल्स रखा है मैंने। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, पहले की तरह मुझे वो नॉट डिफाइंड वाला एरर नहीं चाहिए, so use state perfect. Now ये जो मेरा पैराग्राफ है, ठीक है, इस पैराग्राफ को देखो मैं कैसे टैकल करता हूँ। यहाँ पे मैं चलता हूँ सिंपली, अगर मेरी ये सो की वैल्यू ट्रू है, ठीक है, तो ही मैं इसको दिखाना चाहूँगा, सिंपल। ये हमने ऑलरेडी पढ़ चुका है ये ट्रिक you know हमारे react में, एंड दिस इज इट. अगर हमारा सो की वैल्यू ट्रू है तो ही आंसर दिखाओ, एल्स मत दिखाओ। अभी फिलहाल ये फॉल्स है तो हमें वो नहीं दिखाई देगा। देखो गाइस कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है वो, ठीक है। लेकिन अगर ये यहाँ पे इस तरीके से इंस्टेड ऑफ फॉल्स अगर मैं ट्रू लिख दूंगा तो आप देख सकते हो गाइस हमें वो डेटा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको समझना है कि ये क्या हो रहा है, ये क्या नहीं हो रहा है। एंड गाइस यहाँ पे ये जो मेरा पी है इसको एक क्लास नेम देना जरूरी है।
ऑलराइट गाइस, तो मैंने एक क्लास दिया जिसका नाम है आंसर्स, एंड अब आप देखोगे कितना ऑसम मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब हो ये रहा है कि गाइस पूरा का पूरा चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है, तो फिलहाल के लिए इसको मैं फॉल्स ही रखना चाहूँगा, कंट्रोल एस सेव, ताकि ये एकदम क्लियर मुझे दिखाई दे। अब मुझे क्या चाहिए, मैं चाहूँगा जब मैं इस पर क्लिक करूँ तो वो मेरा पर्टिकुलर आंसर जो है उसके रिलेटेड वो मुझे दिखाई दे, ठीक है। तो अब मैं वो कैसे कर सकता हूँ गाइस, देखो तो उसके लिए हमें क्या करना है, ये मेरा जो प्लस है ना, ठीक है, इस प्लस पे ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे एक इवेंट लगेगा दैट इज़ ऑन क्लिक. तो जब भी कोई इस पर करेगा क्लिक, ठीक है, जब भी इस पर कोई करेगा क्लिक, देखो गाइस अगर आप सोच रहे हो कि मैं डायरेक्टली सेट सो लिख दूं एंड यहाँ पे चल के सिंपली यहाँ पे ये जो मेरी सो की वैल्यू इस तरीके से रख दूंगा, तो यहाँ पे देखो गाइस नहीं आंसर नहीं आने वाला, एक प्रॉब्लम होने वाला है यहाँ पे गाइस, ये इन्फिनाइट लूप पे जा चुका है, ठीक है। देखो इन्फिनाइट लूप जा चुका, तो इस तरीके से हम नहीं कर सकते, क्योंकि गाइस ये जो तरीका है ना जहाँ पे अगर आपने इस तरीके से लिख दिया तो गाइस वो इन्फिनाइट लूप पे चला जा रहा है, वो बार बार उसको कॉल कर रहा है। सो इससे बचने का एक ट्रिक है, that is simply fat arrow function, जिसको आप गाइस एनोनिमस फंक्शन भी कह सकते हो फिलहाल, ठीक है। अब इससे होगा ये कि जब मैं इस पर करूँगा क्लिक तो ही सेट सो के थ्रू हम इसकी वैल्यू को टॉगल करेंगे, लाइक फॉल्स है तो ट्रू, ट्रू है तो फॉल्स, आप नॉट ऑपरेटर देख सकते हो सिंपल। तो गाइस यहाँ पे अगर आपको इतना सारा अगर एरर लग रहा है तो इसको मैं अगर एक बार रिफ्रेश कर दूंगा तो देखो गाइस अब कुछ भी एरर नहीं, ये तो आपको मालूम है सेट डेटा क्यों यूज नहीं हुआ था, ठीक है। ऑल राइट, ये बहुत ही ज़्यादा छोटा दिख रहा है, ऑल राइट परफेक्ट, ठीक है। अभी यहाँ पे ध्यान से देखना, दी मोमेंट इस पर क्लिक करता हूँ, देखो गाइस कैसा लग रहा है आपको, है ना ऑसम। ये देखो हो गया, इतना ज़्यादा सिंपल था, लेकिन अभी भी एक चीज़ रह गया है एंड that is की गाइस जब मैं इस पर करूँगा क्लिक तो ये टॉगल होना चाहिए, प्लस के बदले माइनस, माइनस के बदले प्लस, ठीक है। Now it's again super duper easy. देखो जब मैं इस पर करूँगा क्लिक तो हमारा ये डेटा दिखने का एक ही रीजन है, बिकॉज सो की वैल्यू क्या हो चुकी होती है, ट्रू, ठीक है। एंड अगर वो ट्रू हो चुका होता है मतलब हम डेटा देख रहे हैं, तब मुझे ये माइनस चाहिए। तो सिंपल है, यहाँ पे ध्यान से देखो, मैं अगेन इस कंप्लीट पार्ट को गाइस इस तरीके से you know मैं कंडीशन के अंदर रखने जा रहा हूँ, बेसिकली टर्नरी ऑपरेटर भी आप कह सकते हो। तो सिंपली ध्यान से देखो, अगर सो की वैल्यू ट्रू है तो गाइस सिंपली अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो आप सोच रहे हो कि ये कहाँ से आ रहा है icon. बेसिकली विंडोज़ में you know अगर आप विंडोज़ सिस्टम यूज़ कर रहे हो, ऑपरेटिंग सिस्टम, सो विंडोज़ की प्लस ये डॉट, आई मीन विंडोज़ की को प्रेस करके ही रखना है एंड देन डॉट को प्रेस करना है, तभी ऑटोमेटिक आ जाता है। एंड देन यहाँ पे माइनस साइन है। अगर सो की वैल्यू ट्रू है तो माइनस सिंबल दिखाओ, ठीक है। अब मुझे इसको बेसिकली कुछ इस तरीके से लिखना पड़ेगा एंड थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ। एंड अगर उसकी वैल्यू फॉल्स है तो प्लस वाला जो icon है वो दिखाओ। दिस इज इट, इतना ज़्यादा simple and boom guys see. अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा, प्लस माइनस हो गया, डेटा दिखाई दे रहा है, प्लस माइनस हो गया, डेटा दिखाई दे रहा है। ये देखो ये है ना कितना ऑसम है। मैंने आपको क्या कहा था, इतना सिंपल एंड इतने से कोड में हमारा सारा काम हो गया। सो गाइस मैंने आपको कहा था एट दी एंड में आपको लगेगा यार ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल था, आपको स्टार्टिंग में पता नहीं कैसा लगा होगा, बट now सी आप देख सकते हो गाइस हमने एपीआई यूज़ किया, कहीं पे भी हार्ड कोडेड नहीं किया, सब एकदम ऑसम, सब एकदम लेटेस्ट जो कोड आप कह सकते हो, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। वंस अगेन इसका सोर्स कोड बिल्कुल फ्री में मैं अपने वेबसाइट Thapa Technical पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। एंड ऑलरेडी मैंने बहुत सारे ऑसम वीडियोस के you know जो कोड है ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड कर चुका हूँ, तो आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। एंड बताना चाहूँगा गाइस प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। एंड बताना चाहूँगा गाइस ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना। आपके राय में गाइस अगर कोई और सजेशन हो कि हम इसको और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं तो, तो नीचे कमेंट जरूर कर देना। अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड मेरे चैनल Thapa Technical को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया देन गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल icon एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。